परमेश्वर आत्मा है और अवश्य है कि उसकी आराधना करने वाली आत्मा और सच्चाई से आराधना करें। हालेलोया, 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 प्रभयेश्व बता रहा हैं परमेश्वर आत्मा है और अवश्य है कि उसकी आराधना करने वाली आत्मा से और सच्चाई से आराधना करें। हालेलोया, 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 परमेश्वर आत्मा है, इसका मतलब यह है, कि उसे मनुष्य की तरह कोई शाररिक स्वरूप नहीं है, परमेश्वर का पुत्र, 2000 साल पहले इंसन बना और धर्ती पर आया, बाइबिल कहती है, वो इंसन बना और धर्ती पर आया, 33 साल वो मनुष्य के रूप में धर्ती पर रहा, धर्ती पर आने के पीछे मकसद ये था, कि मनुष्यों के पापों का दंड खुद उठा कर, उसे मनुष्यों को पापों से मुक्ति दिलानी थी, इसलिए जब हम अपने विश्वास को प्रकट करते हैं, तब हम ये बोलते हैं कि परमेशवर इंसान बना, इसका मतलब ये है, परमेशवर इंसान है नहीं, उसके पास हमारी जैसा एक नाशमान शरिर नहीं है, और इसलिए प्रभु सिखा रहा है, कि परमेशवर आत्मा है, और इसलिए वो हमें अपने आखोन से दिखाई भी नहीं देता है हालेलोया जिन बातों को शाररिक अस्तित्व नहीं है उन बातों को हम अपने आखोन से देख नहीं सकते है हम मनुश्यों को देखते हैं प्राणी देखते हैं पंची देखते हैं पेड़ पौधे देखते है पर ऐसी कई सारी चीज़े है जिने कोई शाररिक अस्तित्व नहीं है जैसे कि हम हवा को अंदर लेते हैं जो हमें आखोन से दिखाई नहीं देती है क्योंकि हवा को शाररिक अस्तित्व नहीं है हालेलोया परमेश्वर आत्मा है तो हम अपने दिमाग से या बुद्धी से ये नहीं बता सकते है उसके हाथ कितने होंगे उसके आखे कितने होंगी उसके पैर कितने होंगे उसके उचाई कितनी होंगी वो कितना महाकाई दिखता होगा क्योंकि उसे कोई शाररिक अस्तित्व नहीं है वो आत्मा है और उसी आत्मा से निकला हुआ प्रकाश जो इनसान बना उसे हम उद्धार करता इश्यू मसिह बोलते हैं हालेलोया परमेश्वर का नाम जो बाइबिल में लिखा गया है वो है यहोवा मतलब है मैं हूँ परमेश्वर को मुसा ने पूछा था कि तुम्हारा नाम क्या है परमेश्वर मुसा के साथ बाते करता था पर उसे यह जानना था कि परमेश्वर का नाम क्या है लोगों को मैं क्या बताओ कि मुझे किस परमेश्वर ने भेजा है उसका नाम तो बोलना चाहिए कि मुझे किस ने भेजा है परमेश्वर ने कहा कि मेरा नाम है यहुआ मतलब मैं हूँ लोगों को जाकर ये बता कि मुझे मैं हूँ उसने तुम्हारे पास भीजा है परमेश्वर अपना नाम मैं हूँ ऐसा कहता है इसका मतलब एहें वो है, आज भी है, कल भी है और युगान यूग रहेगा और उसके अलावा और कोई ऐसा नहीं है जो अनंतकाल बना रहेगा हालेलोया हमें जो अनंतकाल के जीवन की उम्मीद और आशा मिल गई है वो इश्व मसीह में मिल गई है परमेश्वर में मिल गई है उसके अंदर हम अनंत जीवन पासकते है उसके बाहर नहीं क्योंकि वो ही एक मात्र ऐसा है जो था, है और युगान युग बना रहेगा कैसे दिखती है या उसके पैर कैसे होगे या उसका शरीर कितना बड़ा होगा हम प्रभ येश्व की तस्विरें जरूर लगाते है क्योंकि वो इंसान बन कर आया था पर स्वर्ग में वो कैसा है और सिहासन पर बैठा हुआ महान परमेश्वर पिता कैसा है उसकी तस्विर हम नहीं बना सकते क्योंकि उसे कोई शाररिक अस्तित्वन नहीं है वो तो इतना रोशनी से भरा हुआ है कि उसकी और कोई देख भी नहीं सकता है हालेलोया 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 यदि परमेश्वर को शाररिक अस्तित्वन नहीं है तो वो भी चाहता है कि हम शाररिक चीजों के द्वारा उसकी आराधना या उपासना ना करें हम शाररिक स्वरुप से उसकी आराधना या उपासना ना करें बल्कि आत्मा से और सच्चाई से करें क्योंकि वो आत्मा है और वो आत्मा है इसलिए यदि हमें उसकी आराधना करनी है उसकी उपासना करनी है तो हमें अपनी आत्मा से और सच्चाई से उसकी आराधना और उपासना करने चाहिए हालेलोया आप बाइबिल को अच्छे से पढ़ेंगे परमेश्वर के वच्चनों को ठीक से पढ़ोगे तो जान जाओगे परमेश्वर का हर एक वच्चन हमें ये सिखाता है और ये दिखाने के कोशिश करता है कि परमेश्वर के लिए शाररिक बाते महत्वपूर्ण नहीं है अत्मिक बाते महत्वपूर्ण है जब प्रभु ने उपवास के बारे में कहा तब उसने ऐसा कहा था जब कभी तुम उपवास किया करोगे तो इस रिती से अपना मुहम्मत बना के रखो कि सब लोग जाने कि आप उपवासी है बलकि जब तुम उपवास करोगे तब अपने सर पर तेल लगाओ अपना चेहरा अच्छे से धोकर रखो इसका मतलब फ्रेश रहो जो मनुष्य खाना नहीं खाता है या समय पे उसको खाने को नहीं मिलता है उसका मुह जैसा उत्रा हुआ रहता है उस रिती से अपना चेहरा बिगाड के मत रखो चेहरा इस तरीके से रखो कि लोग नहीं जानेंगे कि आप उपवासी है पर तुम्हारा पिता जो गुप्त में है वो जानेगा कि आप उपवासी है हालेलोया इन वच्चन में प्रभु क्या दिखाना चाहता है परमिश्वर आत्मा और सच्चाई से उपासना और आराधना चाहता है आप लोगों को दस बार बताओगे आज मेरा उपवास है आप लोगों को बताते चाहेंगे कि आज मेरा उपवास है आज में खाना नहीं खाऊंगा इसका मतलब आप ये बात को लोगों के सामने दिखाना चाहते है कि मैं कितना धर्मी वेक्ती हूँ कि मैं उपवास रखता हूँ हालेलोया इसलिए मैं लोगों को हमेशा सलाह देती हूँ जब कभी आपको उपवास करना है एक बात का ध्यान जरूर रखना कि वो दीन आप परमेश्वर के मौजूदगी में बिता सकते है यदि आप घर पे रह सकते है या प्रार्थना घर में आकर आप उपवास करना चाहते है वो दीन आप परमेश्वर के मौजूदगी में बिता सकते है तो उपवासी रह जाओ वरन आप उपवासी है और जगह जगह जाके काम कर रहे है किसी रिष्टेदार के यहां गए उन्होंने आपको कुछ खाने को दिया आप बोलेंगे आज नहीं खाऊंगा आज मेरो उपवासी फिर और किसी के पास गए आपके दोस्त ने कहा चलो जरा होटल में जाते हैं कुछ खाते हैं आप बोलेंगे आज नहीं खाऊंगा आज मेरो उपवासी दिन में 25 बार आपको लोगों को बताना पड़ेगा आज मेरो उपवासी आज मेरो उपवासे कुछ फाइदा नहीं है परमेश्वर आत्मा है वो हमारे दिल को परकता है बाहरे रूप को नहीं देखता है हालेलोया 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 क्या आप लोगों के सामने इस बात के अड़वर्टाइस करना चाहते हैं कि मैं कितना धर्मी हूँ मैं कैसे उपवास करता हूँ मैं कैसे प्रार्थना करती हूँ और आप जाकर यहां वहां घुमते हैं लोग आपको खाने पीने के लिए बोलते हैं और आप जवाब देते हैं कि मेरा उपवास है उस उपवास का आपको कुछ प्रतिफल नहीं मिलने वाला क्योंकि लोग आपको भला बोलेंगे और वही तो आपका प्रतिफल आपको मिल गया इसलिए मैं लोगों को कहती हूँ जब कभी आपको उपवास करना होगा आप घर बैटके प्रार्थना करो प्रवचन सुनो, बाइबिल पड़ो और ठक गए तो लेट जाओ पर यहाँ वहाँ मत जाओ जब आपको ज़ादा समय लोगों के संपर्क में आना है उस दिन उपवास मत करो वरना आपका उपवास दुनिया के सामने आशाएगा हालेलोया दुसरी बात प्रभु ने ये भी बताई है कि जब तु दान दिया करेगा ऐसे गुपतरिती से दान देने के लिए प्रभु ने कहा है कि जब तु दान देगा तब तेरा दहिना हाथ जो दे रहा है वो बाइए हाथ को पता तक नहीं चलना चाहिए क्या ये मुम्कीन है कि हमारा दहिना हाथ क्या कर रहा है ये बाए हाथ को पता नहीं चलेगा एक ही शरीर के दो आंग है तो दहिना हाथ जो कर रहा है वो बाए हाथ को पता नहीं चलेगा ऐसा कैसा हो सकता है पर इतनी कड़क बात बताकर प्रभू ये दिखाना चाहता है कि तुम्हारा दान देना भी ऐसा गुपता होना चाहिए कि तुम लोगों को दिखाने के लिए नहीं बलकि परमेश्वर को दिखाने के लिए दान देना चाहिए हालेलोया हालेलोया क्योंकि लोग ऐसे होते है जो दान देते है और दस लोगों को बताते भी है यह मैंने दिया है क्यों? लोग मुझे भला कही एक बार एक भाई ने अपने केंद्र में एक बड़ा टीवी दान किया था 25-30 अजार का कुछ टीवी था केंद्र में वो टीवी लगाया गया और वो अपने प्रार्थना के वोलेंटेर्स को पूछ रहे थे कैसा लग रहे टीवी? मैंने दान दिया है कैसा लग रहे था? अच्छा दिख रहे है मैंने दान किया है प्रभू कहेगा इसका बड़ा प्रतिफल तुझे मिल जाता पर अभी गायब हो गया क्योंकि लोगों ने भला कहा ना तुझे भला आदमी है पर अच्ची सजार का टीवी दान दे दिया भला आदमी है उसका दान कच्रा बन गया क्योंकि लोगों ने उसे भला कहा तो परमेश्वर की और से कोई प्रतिफल नहीं मिलेगा वो दिल को परखने वाला परमिश्वर है जो भी करोगे दिल से करो बाहरी बातों से शाररिक रूप से लोगों को दिखाने के लिए मत करो कई-कई लोग प्रार्थना भी इसलिए करते हैं कि लोग देखे हम कितने धर्मी है कुछ लोगों को बड़ी बड़ी प्रार्थना करने की आदत होती है चिल्ला चिल्ला कर बहुत सारी बाते बोलते ये वो वो एक एक घंटा उनकी प्रार्थना खतम नहीं होती है हालेलोया मतलब वो क्या दिखाना चाहते है हम इतनी लंबी प्रार्थना कर रहे है, इसका मतलब हम परमेश्वर से कितने जुड़े हुए है, इतनी लंबी प्रार्थना कर रहे है, इसका मतलब हमारा परमेश्वर के साथ रिष्टा कितना अच्छा है, और हम कितने धर्मे वेक्ति है, ऐसा वो लोगों को दिखाना चाहत पर परमेश्वर तो आत्मा है वो हमारे बाहरे रूप को देखकर और बाहरी बरताव को देखकर और इन सारी बातों के द्वारा प्रसन्न नहीं होता है क्योंकि वो आत्मा है तो वो हमारे आत्मा को परकता है जांचता है और परमेश्वर चाहता है कि उसकी आराधना करने वा परमेश्वर को शाररिक अस्तित्व नहीं है तो हम यह नहीं बोल सकते हैं कि इसी जगह परमेश्वर मौजूद है यह यहीं पे मौजूद है मैंने आपको कभी नहीं सिखाया है कि इसी प्रार्थना घर में परमेश्वर मौजूद है और कहीं नहीं क्या मैंने आपको ऐसी गलत शिक्षक अभी दी है, इसके विपरित मैं लोगों को ये सिखाती हूँ, आप जहां कहीं होंगे, वहां दिल से उसको पुकारो, परमेश्वल आकर आपकी मदद करेगा. ये वचन प्रभु ने तब कहा, जब प्रभु एक सामरी अवरत के साथ बाते कर रहा था, और ये अवरत प्रभु से ये बोल रही थी, कि हमारे बापदादों ने इस पहाड़ पर परमेश्वर की उपासना की, और आप लोग बोलते हैं, कि जहां उपासना होनी चाहिए, वह जगह तो यरुश्लिम में है, उस अवरत का सवाल था, कि मेरे बापदादों ने इस पहाड़ के उपर परमेश्वर की आराधना की है, और आपके यहुदी लोग बोला करते हैं, कि जहां परमेश्वर की आराधना और उपासना होनी चाहिए, ये जगह तो यरुश्लिम में है मतलब वहां जाकर परमेश्वर की आराधना करनी चाहिए इस बात को समझाते हुए परमेश्वर ने उसको ये वच्छन कहा परमेश्वर आत्मा है और उसकी आराधना करने वालों ने आत्मा से और सच्चाई से आराधना करनी चाहिए इसका मतलब कोई पहाड पर ही आत्मा से पुकारते हैं, दिल से उसको खोचते हैं, आत्मा से और सच्चाई से उसको पुकार लगाते हैं, वहाँ वहाँ परमेश्वर उनकी पुकार को सुनता है, इसलिए हमें यरुशलिम जाकर आरादना करने की जरूरत नहीं है, या किसी नियुक्त किये होए पहाड पर आरादना करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि परमेश्वर आत्मा है, उसे कोई शाररिक रूप नहीं है, तो किसी एक मंदिर में या एक पहाड पर या एक गाव में या एक जगह पर वो मौझूद नहीं है, वो वहाँ मौझूद होता है, जहां उस पर सच्चाई से प्रेम क तो कहती हूँ आप घर में हो, या टेन से, बस से सफर कर रहे है, रास्ते से पैदल चल रहे है, या आप अपने कमपनी में है, आफिस में है, जहां कहीं आप होंगे, आप दिल से उसको पुकारो, जहां से आप पुकारेंगे, परमेश्वर आपकी मदद करेगा, वो आपकी पुकार को सुनेगा, क्योंकि परमेश्वर आत्मा है, उससे कोई शाररिक अस्तित्व नहीं है, तो ये मत बोलो कि इस पहाड़ पर वो है, या इस गाव में है, या इस शहर में है, जहां जहां लोग आत्मा से, सच्चाई से उसकी उपासना करते है, आराधना करते है, वहाँ वहाँ लोग परमेश्वर उनकी पुकार को सुनता है, परमेश्वर उनको जवाब देता है, और उनके लिए अद्भुत काम करता है, इस शु कहता है, ये परमेश्वर की चाहे वो चाहता है कि उसकी आराधना करने वाले उपासना करने वाले सच्चाई से और आत्मा से करे हालेलोया कितने सारे लोग धोंगी की तरह यानि कप्ती मनुश्य की तरह परमेश्वर की आराधना करना चाहते है पर आप जानते हैं, वो दिल को परखने वाला परमिश्वर है वो हमारे दिल को जांचता है, देखता है कितने सारे लोग यहां आते हैं, प्रार्थना करते हैं प्रभू किसी ने मेरे इतने पैसे लिये है, इतने साल हो गए वो मेरे पैसे लोटा नहीं रहा है कुछ तो अनुगरह कर और वो मेरे पैसे लवटा दी प्रार्थना खतम होती है इनके फोन पे रिंग बचती है सामने से फोन आता है उसी वेक्ति का, जिसने कितने महिनों से या सालों से इनके पैसे नहीं दिये थे, वो वेक्ति सामने से बात करता है मैंने तुम्हारा चेक बना के रेडी रखा है कला कर चेक लेकर जाओ यहां उसने प्रार्थना की अपने मन में प्रार्थना की किसी नहीं सुनाई उसके आसपास कौन है किसी नहीं सुनाई हमें यहां से सुनाई नहीं दी और यदि हमने सुना भी तो हम क्या कर सकते हैं, हम आपकी तरह साधरन मनुष्य है, हम आपको मुक्ती का रास्ता दिखाते हैं, चंगाई पाने का रास्ता दिखाते हैं, आशिशों का रास्ता दिखाते हैं, पर रास्ते पर चल कर मुक्ती को, आशिशों को, शांती को पाना ये आपका काम है, हम किसी क किसी को मुक्ति नहीं दे सकते, किसी को शांति नहीं दे सकते, किसी के जीवन में कोई अद्भुत काम नहीं कर सकते है। उसकी प्रार्थना को सुना। प्रमिश्वर आत्मा है और वो चाहता है कि उसकी आराधना करने वाले उसकी उपासना करने वाले आत्मा और सच्चाई से उसकी आराधना करे। आत्मा है उसे शाररिक अस्तित्वन नहीं है तो हमें शाररिक बातों की जरूरत नहीं है उसकी आराधना और उपासना करने के लिए। यदि जरूरत होती तो हम आपको बता देते आते समय बड़े बड़े फूल लेकर आना या फूलों की माला लेकर आना तो आप कितने ज्यादा लेकर आते बताओ क्योंकि जितने फूल बड़े उतना आशिश भी बड़ा ना। हालेलुया हम आपको फूल लाने के लिए बोल सकते हैं सोना चांदी लाने के लिए बोल सकते हैं पर यदि ये बाते हमने बताई तो ये हमारा स्वार थे परमेश्वर को इन सारी बातों की कोई जरूरत नहीं है हमने ना आपको कभी फूल लाने के लिए कहा ना सोना चांद लाने के लिए कहा, ये भेट परमेश्वर नहीं चाहता है, परमेश्वर एक कही भेट चाहता है, क्या बताओ, आपने क्या सिखा है यहां पर, दिल, परमेश्वर क्या चाहता है, और कुछ नहीं चाहता, जब आप यहां आते हो न, जेब खाली रहा तो भी चलेगा, दिल ले कर आशाओ, प्रभू चाहता है, मुझे तुम्हारा पैसा नहीं चाहिए, मुझे तुम्हारे फूल नहीं चाहिए, फूल तो मैंने बनाए है, तु क्या मुझे फूल देगा, परमेश्वर अपने ले सोने और हीरे चांदी के फूल बना सकता है, परमेश्वर को इनकी कोई ज आलेलोया, परमिश्वर को फूल और सोना चड़ाने वाले बाहर जाकर दुसरों को लूटते है, फसाते है, दुसरों की हत्या करते है, जूड बोलते है, बुरा काम करते है, परमिश्वर कहता है, दिल लाओ, तो बाहर जाओगे, सबों के साथ प्रेम से बरताओ करोगे नम्रता से बरताओ करोगे किसी को फसाओगे नहीं, किसी को लूटोगे नहीं क्योंकि तुमने दिल मुझे दिया है तो मैं उस दिल में प्रेम भर दूँगा सहन शक्ति भर दूंगा, शाम्ति भर दूंगा तो तुम दुसरों के साथ प्रेम और शाम्ति से बरताओ कर सकते है हालेलोया कई लोग जब यहाँ प्रार्तना में आते हैं तो उन्हें ऐसा ही लगता है कि परमेश्वर हमारी बाहरी बातों को देखता है और वो बाहर से परमेश्वर को प्रसन करने की कोशिश करते है हम आपको हाथ उपर उठाने के लिए बोलते है गुटना टेकने के लिए बोलते है परमेश्वर के सामने हाथ फैलाने के लिए बोलते है ये बाहरी बाते हमारी दिल की अवस्ता को प्रकट करते है दिल की अवस्ता आप बोलेंगे बाहरी बाते महत्व पूरुण नहीं है तो क्या हम हाथ बानकर परमेश्वर के सामने खड़े हो सकते है यदि कोई हाथ बानकर खड़ा है तो ये भी उसकी दिल की अवस्ता दिखाई देती है कि ये दिल में अहंकारी है घमन से भरा हुआ है कोई मनुष्य प्रार्थना में खड़ा है और हाथ बानकर खड़ा है और अपने सर को उठा कर यहां वहां देख रहा है इसका मतलब ये परमेश्वर के सामने नम्र नहीं हुआ है ये घमन से भरा हुआ है हम आपको इसलिए हाथ जोनने के लिए बोलते है हाथ उठाने के लिए बोलते है हाथ फैलाने के लिए बोलते है घुटना टेकने के लिए बोलते है कि हमें परमेश्वर के सामने नम्र होना चाहिए ये बाहरी बाते हमारे दिल की अवस्था को, दिल की दशा को दिखाते हैं, पर सच्चाई में हमारे दिल में परमेश्वर के लिए विश्वास होना चाहिए, हमारी आत्मा में परमेश्वर के लिए विश्वास होना चाहिए, और हम उसके लिए जो भी करेंगे, उसकी प्रार हालेलोया, कोई मनुष्य परमिश्वर को नहीं फसा सकता है, कोई नहीं, मुझे यादे बहुत साल पहले, प्रार्थना केंद्र में एक पती-पत्नी मुझे मिलने के लिए आ गई, और उन्होंने मुझे कहा, कि हमें प्रार्थना केंद्र को कुछ दान करना है, मैंने कहा कि व बात ऐसी है कि मेरी पत्नी को कैंसर हुआ था, यहां गले पे गाठ हो गई थी, और उसकी बीमारी बहुत बढ़ते गई, किसी ने हमको इस प्रार्थना केंद्र के बारे में बताया, तो हम यहां पर आ गई, हमने विश्वास किया, और यह उस अवरत के पती बोलते हैं, मैं पत्च दिन के अंदर ही प्रार्थना के द्वारा परमिश्वर ने बड़ा अद्भूत काम कर दिया, मेरी अवरत की गाठ निकल गई, उसकी सारी तकलिफे निकल गई, हमने दुबारा जांच कराया, डॉक्टर ने कहां यह ठीक हो गई है, दस महिना बीद गया, पर हमने प दस महिना हो गया, वादा पूरा नहीं किया, दस महिने के बाद उसी जगह दुबारा गाठा गई, और जब दुबारा गाठा गई, तब ये डर गए, और वो मुझे बोल रहे थे, अभी हमको डर लग रहा है, इसलिए मैं दस हजार रुपया लेकर आया हूँ, इस पर मैं क दान काउंटर पे दान दे दो, हालेलोया, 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 दस महिना पहले जबी प्रारतना में पहले बार आये, प्रभू को वादा किया कि मेरी अवरत ठीक हो जाएगी, मैं दस हजार रुपया दान दे दूँगा, और अवरत ठीक होने के बाद उसे लगा कि अभी क जरूरत है गाट तो निकल गई डॉक्टर ने भी कहा ये ठीक हो गई है तो दान दिया नहीं और दस महिने के बाद दुबारा गाठा गई आप जानते हैं परमेश्वर ऐसा क्यों होने देता है वो हम्में टेड़े रास्ते से सीधे रास्ते पर लाना चाहता है वो दस हजार आप भूका नहीं है पुराने नियम में परमेश्वर ने कहा है मुझे भूक लगेगी तो मैं तुझे नहीं बताऊंगा पूरा ब्रह्मांड मेरे लिए पड़ा है मैंने बस बोला और सब कुछ बन गया तो मुझे भूक लगेगी या मुझे प्यास लगेगी तो मैं सिधा कर वरना वो दुष्ट शैतान तुझे निगल डालेगा अनंत काल के लिए विनाश हो शाएगा हालेलोया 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 कुछ-कुछ लोग बोलते हैं क्या परमिश्वर बे ऐसा बरताव करता है मनुश्यों की तरह ये मनुश्यों की तरह बरताव नहीं है ये एक बाप की तरह बरताव है एक बाप जैसे अपने बेटे को सुधारने के कोशिश करता है उसे सही रास्ते पिलाने के कोशिश करता है और उसके जिन्दगी को अच्छा बनाने के कोशिश करता है वैसा ही परमिश्वर हमारे शरीर और आत्मा दोनों का भी बाप है और इसलिए वो हमें सही रास्ते पर आकर हमारे जीवन को, हमारे आत्मा को बचाने के लिए कोशिश करता है हालेलोया आप मुझे बताओ यदि परमिश्वर ने ऐसा ना होने दिया होता कि उसके गरदन पे दुबारा गाट नहीं आती तो क्या हो जाता ये लोग अंधकार में चलते रहते, दुबारा प्रभू के पास कभी नहीं आते अपने पापों का जीवन शुरू रखते, आगे बढ़ते रहते और एक दिन अनंदकाल का विनाश हो जाता अनंदकाल का विनाश आप उस घटना को जानते हैं मुझे नहीं लगता ये सच है या ऐसी ही रची हुई घटना है कहानी है पर आप मेंसे बहुत सारे लोगों ने सुनी होगी कि एक छोटा बच्चा जब स्कूल में जाता था चोरी करके चीजे घर पे लेके आता था किसी की पेंसिर, किसी का रबर, किसी का पें चुराकर घर पे लेके आता था मा देखती थी कभी उसको डाटती नहीं थी और ऐसा करते करते एक दिन बड़ा चोर बन गया और जब उसे फासिकी सजा हो गई तब उसे अंतिम इच्छा पूछी गई ये मनुष्य ने कहां बस अपने मा से आखरी बात करनी है मा को बुलाया गया उसने मा से कहां जरा तुमारा कान नस दिखला मुझे कुछ नीजी बात यानि प्राइवेट बात बतानी है मा ने अपना कान उसके मुह के पास लिया तो उसने जोर से चबा डाला और उसने कहां बच्पन में जब मैं छोटी छोटी चोरी किया करता था यदि तभी तुने मुझे डाटा होता और थपड लगाए होते तो आज मैं बड़ा चोरना बन जाता और ये नवबत मेरे उपर ना आशाती हालेलोया हालेलोया आज जो लोग बोलते क्यों परमिश्वर ने मेरे साथ ये होने दिया क्यों परमिश्वर ने मुझे वो होने दिया ये दुख दे दिया यदि उस दुख और संकट के द्वारा आपको सही रास्ता मिल रहा है और आप सुधर रहे है तो बाद में आप कहोगे परमिश्वर ने मेरे लिए अच्छा किया हालेलोया, मेरे प्यारे भाईों और बहनों परमिश्वर आत्मा है, वो हमारे दिल को परकता है, हमारी आत्मा को परकता है, इसलिए बाहरी बातों के द्वारा हम परमिश्वर को खुश नहीं कर सकते हैं, कोई व्यक्ति ने तीन घंटा गुटना टेक कर प्रार्थना की, और तीन घंटा जबी गुटने पे थे क्या आपका मन परमिश्वर की और लगा हुआ था आप बोलेंगे तीन घंटा मैंने प्रार्थना किया अच्छी बात है घड़ी में तीन घंटे जरूर हो गए पर तीन घंटे तक आपका दिल प्रभू की और था या कहीं भटक रहा था कमपनी में किसी के साथ क्या बातचित हो गई बजार में गए थे वहां क्या बातचित हो गई पडोसी के साथ क्या हो गया ये मन में घुम रहा है और बोलते हैं मैंने तीन घंटा प्रार्थना किया कुछ मतलब है तीन घंटा आप गुटने पे रहोगे या प्रभु के सामने बैठे रहोगे या ने प्रभु की तज़्विर रखी है उसके सामने बैठे है सामने बाइविल भी रखा हुआ है पर मन यहाँ वहाँ भटक रहा है प्रभु मन को परखने वाला परमिश्वर है दिल को परखने वाला परमिश्वर है और इसलिए इश्यू कहता है अवश्य है कि उसकी आराधना करने वाली आत्मा और सच्चाई से उसकी आराधना करे हालेलोया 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 आप मेंसे बहुत सारे लोगों के साथ ऐसा होता होगा कि जब आप प्रार्थना करने के लिए बैठते हैं, आपका दिमाग यहाँ वहाँ घुमता है और कई समय के बाद आप होश पे आते हैं कि मैं प्रार्थना में बैठी हूँ, यह क्या सोच रही हूँ मैं प्रार्थना में बैठा हूँ, ये क्या चल रहा है मेरे दिमाग में, यदि आपके साथ ऐसा होता है न, तो सबसे पहली बात आपके लिए जरूरी है, मोबाईल और टीवी देखना बन कर दो, दूसरी बात, लोगों के साथ व्यर्था बाते बोलना बन कर दो, क्योंकि ये सारी बाते हम अपने अंदर भरा के रखते हैं, और जब प्रार्थना के लिए हम बैठते हैं, हम शामते रहते हैं तो भरी हुई बाते ही अंदर बोलना और गुंजना और घुमना शुरू होता है, यहां वहां हमारे सारा, सारे विचार दवडते रहते हैं, थोड अपने कान बन करदो, जितने आप दुनिया से जादा अलग हो जाओगे, उतने आप परमेश्वर के ज्यादा करेब जाओगे। जितनी दुनिया आपसे बाहर जाएगी उतना पवित्रा आत्मा आपके अंदर जादा भर जाएगा परमेश्वर के वचन जादा आते जाएगे आप परमेश्वर के ज्यादा करीब जाते रहोगे कोई चार घंटा मोबाइल पे गेम खेल कर बाद में शांती से प्रार्थना नहीं कर सकता है मुम्किन ही नहीं है चार घंटा मोबाइल पे गेम खेलने के बाद जो प्रार्थना करने के लिए बैठा है उसके दिमाग में गेम ही गुमता रहेगा वो जबान से हालेलुया, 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 धन्यवाद प्रभू, धन्यवाद प्रभू बोलते जाएगा, घर वाले भी देख रहे, बेचारा प्रार्थना कर रहा है, प्रभू जानता है, क्या कर रहा है, वो मन ही मन में गेम खिर रहा है, क्योंकि अभी-भी मोबाइल रख दिया ना अभी अभी मोबाइल रखा और प्रार्थना करने के लिए बैठा है बाहर से हाले लिए बोल रहा है तालिया बजा रहा है भजन गा रहा है घर वालों को भी अच्छा लगता है हमारा बेटा कितना अच्छे से प्रार्थना कर रहा है प्रभू कहता है ये तो मे तेरे बास अभी आया ही नहीं है, बहुत दूर है, क्योंकि उसके दिमाग में गेम चल रहा है। प्रभु की तस्वीर आपके सामने नहीं है तो भी चलेगा बिना तस्वीर आप प्रार्थना कर सकते हैं प्रभु आत्मा है आप दिल से पुकारो वो आपके नस्दिक आएगा वो आपके आवाज को सुनेगा मैंने कई लोगों का ऐसा बोलते हुए सुना है कि मुझे कुछ लोगों ने ऐसा बताया है कि सामने प्रभु की तस्वीर नहीं रहती है आपको आत्मा से उसको देखना है आत्मा में उसको महसूस करना है बिना तस्वीर आप अच्छे से प्रार्थना कर सकते है अच्छे से भजन गा सकते है परमेश्वर के साथ जूड सकते है और आत्मा में परमेश्वर के साथ एक हो सकते है हालेलोया हालेलोएya परमेश्वर आत्मा है आत्मा से और सच्छाई से उसकी आराधना करो उसकी उपासना करो ताकि वो आपके उपर प्रसन्न हो जाएगा उसकी मौजूदगी आपके जीवन में बनी रहेगी और आपका जीवन परमेश्वर की रोशनी से और शांती से भरा रहेगा हालेलोया और अभी प्रार्थना करने का समय है आप विश्वास करो कि एक पल में प्रभयेश्यू आपको छू कर चंगाई देगा एक पल में वो आपके जीवन का दूख निकाल देगा और आपके आसवों को खुशी में बदल देगा क्योंकि उसके लिए असंभव कुछ नहीं है अनहोनी बात एक भी नहीं है प्रभयेश्यू आज भी जिन्दा है दो हजार वर्ष पहले वो शरीर रुप में धर्ती पर था आज शरीर रुप में नहीं बलकि आत्मा के रुप में है और दुनिया के कोने कोने में जहां जहां लोग विश्वास के साथ उसको पुकारते है उसके पास प्रार्थना करते है उन सबों की पुकार को प्रभु सुनता है उन्हें चंगा करता है उनके आसों को पोंच देता है और उनके जीवन को खुशी से भर देता है आप भी इसी विश्वास के साथ आपके बिमार भाग पर हाथ रखो और यदि वहाँ हाथ नहीं रख सकते है तो आपने सीने पर हाथ रखो प्रभी इश्यू के नाम सी इसी क्षन आपके शरिर की सारी बिमारिया निकल जाए इश्यू के नाम सी आपके जीवन का सारा दुख निकल जाए शैतान का हरे काम आपके जीवन से और आपके परिवार से पूरी तरह से नश्ट हो जाए इश्यू के नाम सी प्रभी इश्यू के नाम से शैतान का सारा काम आपके जीवन से नश्ट हो जाए सारी दुष्टात्माओं को प्रभु येश्यू के नाम से मैं आज्या दे रही हूँ इसी क्षन इन्हें छोड़ कर निकल जाओ और वापस उनमें नहीं आना इसी क्षन प्रभु का महान सामर्थाप के उपर आजए और आपका जीवन स्वर्ग की रौशने से भर चाए आमिन